नमस्कार दोस्तों, very good morning to all of you, welcome to Tufani Pahadi. जी हाँ, अब से हमारे इस चैनल का नाम है तूफानी पहाड़ी। तो सिविल स्टाफ हिमाचल का ये जो नया इनिशिएटिव है, नया चैनल जो है, ये आप ही लोगों के लिए बनाया गया है। जो भी स्टूडेंट्स, जो भी स्टूडेंट्स यहाँ पर हमीरपुर बोर्ड के जो एग्जाम है, यानी कि एचपीएसआई का एग्जाम है, sub_inspector का एग्जाम, उसके बाद जो हमारा JOA का एग्जाम है या फिर क्लर्क का एग्जाम है, टीजीटी कमीशन के एग्जाम्स हैं, या फिर मैं यहाँ पर बात करना चाहूँ जो हमारा पटवारी का एग्जाम है, हाई कोर्ट का एग्जाम है, तो जितने भी यहाँ पर एग्जाम ग्रुप सी या ग्रुप डी के निकल कर आते हैं हिमाचल प्रदेश के अंदर, इन सभी के लिए हमारा ये जो चैनल है तूफानी पहाड़ी बनाया गया है। तो आपको यहाँ पर हम फ्री में प्रिपरेशन करवा रहे हैं, फ्री में काफी क्लासेस आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं। डेली रोज सुबह सवा दस बजे हमारी करंट अफेयर्स की क्लास, ठीक है, सवा दस बजे हम इस क्लास को स्टार्ट किया करेंगे करंट अफेयर्स की क्लास। उसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे ग्यारह बजे आपकी कंप्यूटर की क्लास, उसके बाद बारह बजे एचपी जीके की क्लास, उसके बाद तीन बजे यहाँ पर जीके की क्लास, और उसके बाद बात करेंगे यहाँ पर चार बजे मैथ और रीजनिंग की क्लास। और उसके बाद अगर हम आगे बढ़ते हैं तो उसके बाद जो भी टीजीटी कमीशन वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए यहाँ पर क्लास होती है, किस चीज की क्लास होती है, उनके लिए क्लास यहाँ पे रहती है सीडीपी की। तो चलिए आज की क्लास की तरफ हम आगे बढ़ेंगे। रोज सुबह रोज सुबह हम करंट अफेयर्स को डिस्कस करते हैं, क्योंकि देखिए करंट अफेयर्स बेसिकली है क्या, ठीक है, एक तरह से अखबार पढ़ रहे हैं हम, एक तरह से अखबार पढ़ रहे हैं, बट अखबार में तो रोज सैकड़ों खबरें छपती है, अखबार में बहुत सारी खबरें छप रही है छप रही हैं। उन खबरों में से हमारे लिए पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से क्या महत्वपूर्ण है, हम उसको डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं, उसको यहाँ पर डिस्कस करते हैं हमारी क्लास के अंदर, क्योंकि हमारे एग्जाम के अंदर इसको लेके प्रश्न जो है वो पूछा जाता है। तो चलिए बढ़ेंगे आज की क्लास की तरफ। क्लास की तरफ बढ़ने से पहले सिर्फ, सिर्फ इतना कहूंगा कि अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे यूट्यूब चैनल तूफानी पहाड़ी को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसके साथ साथ बेल आइकन दबाना नहीं भूलना ताकि आपको अपडेट्स मिलते रहे। और जो क्लास का बेसिकली पीडीएफ होता है वो टेलीग्राम चैनल पे शेयर किया जाता है और टेलीग्राम का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। चलिए आगे बढ़ेंगे। गुड मॉर्निंग सुमन। चलिए बढ़ते हैं आगे, स्टार्ट करते हैं हमारी आज की क्लास को। The current affairs of, देखिए आज हम करंट अफेयर्स जो डिस्कस करने वाले हैं वो हम डिस्कस करेंगे चार तारीख के और पांच तारीख के, ठीक है, चार तारीख के और पांच तारीख के जो करंट अफेयर्स हमारे हैं हम उनको डिस्कस करने वाले हैं। तो चार दिसंबर और पांच दिसंबर 2022, चार दिसंबर को रविवार था, इतवार था, इसलिए हम इतवार को क्लास नहीं होती है। हमारी जो क्लास है सोमवार से लेकर शनिवार तक होती है। और आज चार और पांच दिसंबर 2022 के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को हम डिस्कस करने जा रहे हैं। चलिए, तो सबसे पहला जो न्यूज है वो है चार दिसंबर का। चार दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस जो है वो हम डिस्कस करते हैं, that is the Indian Navy Day. देखिए हर साल हर साल चार दिसंबर को हम मनाते हैं भारतीय जल सेना दिवस या नौसेना दिवस, जिसको हम कहते हैं Indian Navy Day, Indian Navy Day. अब ये क्यों मनाया जाता है? देखिए आपको याद होगा उन्नीस सौ इकहत्तर की लड़ाई, नाइनटीन सेवेंटी वन में यहां पर हमारे पास एक लड़ाई की बात हम करते हैं उन्नीस सौ इकहत्तर।
1971, 4 और 5 दिसंबर 1971 को भारत और पाकिस्तान के बीच में युद्ध स्टार्ट होता है। और युद्ध स्टार्ट जब होता है तो होता क्या है कि भारत और पाकिस्तान जब लड़ाई लड़ रहे हैं, ये जो लड़ाई है ये ईस्ट पाकिस्तान में होती है। ईस्ट पाकिस्तान यानी कि बंगाल वाले रीजन में होती है। अब पाकिस्तान की जो सेना है, पाकिस्तान की जो फोर्सेज हैं, वो अपनी सेना को, अपनी आर्मी को, मिलिट्री को सपोर्ट प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे, यानी कि एयर स्ट्राइक्स, एयरफोर्स या फिर by the sea route, by the navy. तो यहाँ पर नेवल बेस जो था पाकिस्तान का वो सारा का सारा था कराची पोर्ट। वो सारा का सारा कहाँ पे था? वो था कराची पोर्ट पे। सारा का सारा कराची पोर्ट। कराची पोर्ट पे ही मेन सारी ट्रेड होती थी पाकिस्तान की उस टाइम पे, और कराची पोर्ट पे ही सारा कुछ बेसिकली हथियारबंदी सब कुछ ये कराची पोर्ट से ही सारे इनके शिप्स निकलते थे, ठीक है। कराची पोर्ट से ही सब कुछ निकलता था, कराची पोर्ट से यहाँ पे सब कुछ यहाँ से निकल के आता था। अब कराची पोर्ट से निकल कर आ रहा है तो हुआ क्या, भारतीय सेनाओं ने क्या किया, भारतीय जल सेना ने क्या किया, भारतीय नौसेना ने क्या किया, कराची पोर्ट के लगभग साढ़े चार सौ किलोमीटर के दायरे में, यानी कि पाकिस्तान रडार से बचते हुए हमने अपने जो शिप्स है यहाँ लाकर खड़े कर दिए पानी के अंदर, और हमने पाकिस्तान की जो नौसेना है उसको ब्लॉक कर दिया, उसको ब्लॉक कर दिया। जी हाँ, हमने इसको ब्लॉक कर दिया था। और उस वक्त हमने एक ऑपरेशन लॉन्च किया था जिसको कहते हैं ऑपरेशन ट्राइडेंट, जिसको हम कहते हैं ऑपरेशन ट्राइडेंट, ऑपरेशन ट्राइडेंट। तो ऑपरेशन ट्राइडेंट की शुरुआत हमने यहाँ पर करी थी, ऑपरेशन ट्राइडेंट। तो उसी ऑपरेशन ट्राइडेंट की मेमोरी में हम हर साल नेवी डे जो है वो ऑब्जर्व करते हैं। ये बात आपको ध्यान में रखनी है कि कौन सा ऑपरेशन भारत सरकार ने लॉन्च किया था, ऑपरेशन ट्राइडेंट। तो इंडियन नेवी डे यहाँ पर हम ऑब्जर्व करते हैं 4 दिसंबर को। 4 दिसंबर को यहाँ पर हर साल हम इसको मनाते हैं, ठीक है। 4 दिसंबर को हम हर साल इसको मनाते हैं, that is the Indian Navy Day, Indian Navy Day, Indian Navy Day. तो इसको मनाने का रीजन एक ही है, that is operation Trident. Operation Trident जो कि 1971 में इंडिया पाकिस्तान वॉर के टाइम पे हुआ था, ठीक है। यूजुअली जो इसकी सेलिब्रेशन है नेवी डे की वो दिल्ली में होती है, जिसमें भारत के राष्ट्रपति भी हिस्सा लेते हैं, जिसमें भारत के राष्ट्रपति भी हिस्सा लेते हैं, क्योंकि भारतीय सेनाओं के जो कमांडर इन चीफ है, हमारी जो फोर्सेज है इसके जो कमांडर इन चीफ है, that is the president of India. ये बाय डिफॉल्ट है, हम सबको पता है ये चीज। अब 2022 की जो सेलिब्रेशन है ये ना दिल्ली, नई दिल्ली में ना होते हुए इस बार होती है विशाखापट्टनम में। इस बार होती है विशाखापट्टनम के अंदर, इसको हम ऑब्जर्व करते हैं विशाखापट्टनम के अंदर, ठीक है। विशाखापट्टनम के अंदर इसको किया जाता है। और देखिए इंडियन नेवी की शुरुआत 1612 में होती है। 1612 में ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा इसकी शुरुआत की जाती है। एंड शिवाजी महाराज को हम फादर ऑफ इंडियन नेवी भी बोलते हैं। ऑपरेशन ट्राइडेंट जिसकी हमने अभी बात करी है, जिसके चलते हुए भारतीय सेनाओं ने, भारतीय सेनाओं ने एंटी शिप मिसाइल्स का इस्तेमाल कर, किया था पहली बार, और पीएसएन पाकिस्तान नेवल शिप का एक जहाज दैट इज द खैबर, इसको यहाँ पर डिस्ट्रॉय कर दिया था, इसको यहाँ पर डिस्ट्रॉय कर दिया था। और बेसिकली हमारी जो तीन उस टाइम पे जो वॉरशिप्स थी जिन्होंने हिस्सा लिया था, आईएनएस निपत, आईएनएस निर्घत और आईएनएस वीर, ये तीन नेवल शिप्स आपको हमेशा ध्यान में रखनी है क्योंकि वो, ये वो नेवल शिप है जिन्होंने ऑपरेशन ट्राइडेंट में हिस्सा लिया था। Operation Trident, Operation Trident and the father of Indian Navy was that is Maratha monarch Chhatrapati Shivaji Maharaj. इसके बारे में आपको ध्यान में रखना है। तो 4 दिसंबर को हर साल भारत मनाता है नेवी डे, और क्यों मनाता है? That is because of the Operation Trident. और ऑपरेशन ट्राइडेंट के बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। किसी भी स्टूडेंट को ट्राइडेंट के बारे में कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हो कमेंट सेक्शन के अंदर, कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हो। चलिए आगे बढ़ेंगे। The next is Indian Navy aims to become the Atmanirbhar by 2047। इसी नेवी डे के चलते हुए, इसी नेवी डे के चलते हुए भारतीय जल सेना के जो चीफ है, क्या कोई मुझे बताएगा who is the chief of the Indian Navy? हाँ जी, the chief of the naval staff. तो कमेंट सेक्शन में इसका आंसर दीजिए। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि भारतीय भारतीय जल सेना ने क्या बताया, इंडियन नेवी क्या कहती है, इंडियन नेवी के जो चीफ है, the chief of the naval staff, ये उनके शब्द है, उन्होंने बोला कि भारतीय जल सेना जो है, भारतीय नौसेना जो है, ये दो हज़ार सैंतालीस तक आत्मनिर्भर हो जाएगी। देखिए आज हमारे बहुत सारे जो वॉर क्राफ्ट्स हैं या वॉरशिप्स हैं, ये हम दूसरे देशों से मंगवाते हैं, ठीक है, हम दूसरे देशों से मंगवाते हैं, दूसरे देशों से खरीदते हैं। बट यहाँ पर लगभग आज से 25 साल बाद दो हज़ार सैंतालीस में भारत जो रहेगा वो आत्मनिर्भर हो जाएगा इंडियन नेवी को लेकर, इंडियन नेवी को लेकर, यानी कि उस वक्त जितनी भी हमारी शिप्स बनेगी, जितने भी हमारे पनडुब्बियां बनेगी, वो सब हम खुद बनाने वाले हैं, हम किसी भी दूसरे देश से इंपोर्ट नहीं करने वाले हैं। तो भारत जो है वो सेल्फ रिलायंट बनेगा दो हज़ार सैंतालीस तक, ये यहाँ पर बता दिया गया है। And the chief of the naval staff that is the admiral R Harikumar, R Harikumar, इन्होंने यहाँ पर ये अनाउंसमेंट करी है during the the Indian Navy Day, during the Indian Navy Day. तो भारत जो है दो हज़ार सैंतालीस तक बनेगा आत्मनिर्भर, इंडियन नेवी दो हज़ार सैंतालीस तक बनेगी आत्मनिर्भर। हाँ जी, क्लियर हो गया होगा। किसी को कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चलिए आगे बात करेंगे वर्ल्ड सॉइल डे, मिट्टी। मिट्टी देखिए मिट्टी में ही पले हैं, मिट्टी में ही बड़े हुए हैं और एक दिन मिट्टी मिल, एक दिन मिट्टी बन जाएंगे। बट यहाँ पर मिट्टी को लेकर एक दिन हमारे पास ऑब्जर्व किया जाता है, हम दुनिया भर में एक दिन मनाते हैं, that is the world soil day. World soil day, world soil day को हर साल हम ऑब्जर्व करते हैं, वर्ल्ड सॉइल डे को हम हर साल ऑब्जर्व करते हैं। एंड इसको किस लिए ऑब्जर्व किया जाता है? ताकि मिट्टी की जो भूमिका है, मिट्टी की जो भूमिका है उसकी जो अवेयरनेस है वो लोगों तक पहुंचाई जाए, ठीक है, हमारा जो इकोसिस्टम है उसको और मजबूत बनाया जाए, उसकी रक्षा की जाए। एंड 5 दिसंबर को हम हर साल इसीलिए यहाँ पर वर्ल्ड सॉइल डे जो है वो ऑब्जर्व करते हैं, वर्ल्ड सॉइल डे जो है वो ऑब्जर्व हम करते हैं। तो देखिए जब भी वर्ल्ड सॉइल डे ऑब्जर्व किया जाता है हर साल इसका एक थीम होता है। तो इस बार का थीम क्या रहा था?
Soils where food begins, soils where food begins, soils where food begins, क्योंकि मिट्टी में ही हम अपने फूड की जो खेती है वो करते हैं, ठीक है, जो हम भोजन जो है वो उगाते हैं। तो सोइल्स वेयर फूड बिगिंस, यहाँ पर इसकी शुरुआत 2014 में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा की गई थी and International Union for Soil Sciences ने इसको रेकमेंड किया था 2002 में और 2014 में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने इसको डिक्लेयर किया। एंड इस बार का थीम बहुत इंपॉर्टेंट आपको ध्यान में रखना है, soils where foods begins, where food begins. उसके बाद एक और बहुत महत्वपूर्ण दिन हमारे पास देखने को हमें मिल रहा है, that is the international cheetah day. Cheetah ये बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि भारत में हाल ही में आठ चीतास को इंट्रोड्यूस किया गया था नामीबिया से, ठीक है। नामीबिया से भारत ने, नामीबिया से भारत ने, सॉरी, नामीबिया से भारत ने आठ चीतास जो है वो मंगवाए, नामीबिया से भारत ने आठ चीतास जो है वो मंगवाए हैं। और ये जो चीतास है, ठीक है, इनको कहाँ रखा गया है? इन चीतास को रखा गया है कुनो नेशनल पार्क में, कुनो नेशनल पार्क में, Kuno national park. Kuno national park कहाँ पे है? मध्य प्रदेश के अंदर है। कुनो नेशनल पार्क कहाँ पे है? कुनो नेशनल पार्क जो है वो मध्य प्रदेश के अंदर है। कुनो नेशनल पार्क कहाँ है? कुनो नेशनल पार्क जो है मध्य प्रदेश के अंदर है और यहाँ पर आठ चीतास को मंगा के रखा गया है। और इंटरनेशनल चीतास डे हम हर साल चार दिसंबर को ऑब्जर्व करते हैं। अब मैं आपको बताने वाला हूं कि क्यों चीता डेज क्यों ऑब्जर्व किया जाता है, that is very important. Cheetah days को हम क्यों ऑब्जर्व करते हैं? तो देखिए चीता डेज को हम हर साल चार दिसंबर को ऑब्जर्व तो करते हैं, बट क्यों किया जाता है इसको ऑब्जर्व? तो बेसिकली एक सिंपल सी बात तो हम ये कहेंगे कि चीता एक लुप्त हो रही प्रजाति है, इसको बचाने के लिए हम ऑब्जर्व करते हैं हर साल चीतास डे, अवेयरनेस बढ़ाने के लिए, चीतास को लेकर अवेयरनेस बढ़ाने के लिए हम इसको ऑब्जर्व करते हैं। बट इस दिन की शुरुआत कहां से होती है? तो इस दिन की शुरुआत होती है एक American zoologist doctor Laurie Marker के द्वारा, डॉक्टर लॉरी मार्कर के द्वारा। लॉरी मार्कर की बात करें तो लॉरी मार्कर को सारा का सारा क्रेडिट जाता है। लॉरी मार्कर ने चीतास कंजर्वेशन फंड की शुरुआत करी थी उन्नीस सौ इक्यानवे में, ठीक है, उन्नीस सौ इक्यानवे में इन्होंने चीतास कंजर्वेशन फंड की स्थापना की थी। और इसी के बाद 2010 में जो इंटरनेशनल चीता डे है उसको यहाँ पर शुरुआत की गई थी। चीता डे की शुरुआत हमने 2010 में करी थी, 2010 से लेकर हर साल हम उसको ऑब्जर्व करते हैं। यह है डॉक्टर लॉरी मार्कर और इनके साथ आप एक चीता देख रहे हो। अब ये जो चीता है, ठीक है, इनका नाम है खयाम, इस चीते का नाम है खयाम। बेसिकली डॉक्टर मार्कर ने ये जो खयाम नाम का चीता है इसको बड़ा किया, ठीक है, वाइल्ड लाइफ सफारी ऑर्गन में इसको बड़ा किया और उसके बाद इसको काफी सारी स्किल्स सिखाई, इसको ट्रेंड किया और उसके बाद इसको टेस्ट किया और ये बहुत ही इस, इनका जो ऑपरेशन था वो सक्सेसफुल रहा। इसके बाद इन्होंने खयाम को जो रिसर्च पीरियड्स के लिए ट्रेन कर दिया है और first research product rewilding and inspired, इससे इंस्पायर्ड होके नामीबिया में ही किया गया था 1977 में, 1977 में ये सक्सेसफुल मिशन था, जिसके बाद ये खयाम को वापस यूएस ले आई थी और उसके बाद इन्होंने शुरुआत करी थी, that is the इंटरनेशनल चीताज डे की, इंटरनेशनल चीताज डे की। जैसे कि मैंने आपको बताया कि 2022 में हम आठ चीता भारत में लेकर आए हैं, कुनो नेशनल पार्क में इनको रखा गया है। अब चीताज के बारे में बात करें तो चीताज जो होते हैं ना, ये इनको हम फास्टेस्ट एनिमल ऑन अर्थ के नाम से जानते हैं। तो अगर आपको पेपर में सवाल आता है कि which animal is the fastest animal on our earth, that is the cheetah, ठीक है, क्योंकि चीता जो है उसकी जो टॉप स्पीड है that is 70 miles per hour in just three seconds, in just three seconds. And the cheetah का जो वेट होता है वो लगभग 46 किलो से ले छियालीस पाउंड से लेकर 158 पाउंड तक होता है, 158 पाउंड तक होता है। Clear, that is cheetahs. Clear हुआ? किसी को कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, चैट बॉक्स में पूछ सकते हो। गुड मॉर्निंग नेक। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next, the remembering the first president of India doctor Rajendra Prasad, doctor Rajendra Prasad. अब देखिए बात करते हैं भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की। अब भारत में जब पहली बार यहाँ पर सरकार चुनी जाती है तो भारत में पहली बार यहाँ पर जब सरकार बन के आती है तो भारत के पहले राष्ट्रपति बनते हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की बात करें तो ये स्टीयरिंग कमेटी के हेड भी रहे और भी काफी सारी कमेटीज की अध्यक्षता इन्होंने करी जब हमारा कॉन्स्टिट्यूट कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जा रहा था और संविधान सभा जब कार्य कर रही थी। जब इनका जन्मदिन होता है, that is doctor Rajendra Prasad का जन्मदिन होता है, that is of third of December, तीन दिसंबर को इनका जन्मदिन होता है, जिसको भारतवर्ष में हम ऑर्गेनाइज करते हैं as a national advocate day, ठीक है। इनको नेशनल एडवोकेट डे के तौर पे इनका जो जन्म दिवस है हम यहाँ पर मनाया जाता है, ठीक है, that is national advocate day के तौर पे हम इनका जन्मदिन मनाते हैं। तीन दिसंबर अठारह सौ चौरासी को इनका जन्म होता है और अट्ठाईस फरवरी उन्नीस सौ तिरसठ को इनका देहांत हो जाता है। एंड एडवोकेट डे हम हर साल ऑब्जर्व करते हैं तीन दिसंबर को, थर्ड ऑफ दिसंबर को, क्योंकि इस, इस दिन इनका जन्मदिन होता है, क्योंकि इस दिन इनका जन्मदिन होता है। तो हम तीन दिसंबर को ऑब्जर्व करते हैं। क्या ऑब्जर्व करते हैं? That is advocates day, advocates day, क्योंकि राजेंद्र प्रसाद जी एक बहुत ही फेमस लॉयर भी थे, तो इसी के साथ साथ हम इनको लेकर यहाँ पर ये दिन ऑब्जर्व करते हैं। 1957 में प्रसाद जो थे, राजेंद्र प्रसाद, ये दोबारा री इलेक्ट हुए थे और भारत में, भारत के ऐसे पहले राष्ट्रपति बने जिसने दो टर्म सर्व करी, जिसने दो टर्म सर्व करी। उसके बाद हम बात करें तो इनकी मृत्यु होती है ट्वेंटी एट्थ ऑफ फरवरी 1963 में। एंड राजेंद्र स्मृति संग्रहालय जो है पटना में, वो यहाँ पर इनको डेडिकेट किया गया है। एंड उन्नीस सौ बासठ में भारत सरकार ने इनको भारत रत्न से नवाजा था, भारत सरकार ने इनको भारत रत्न, भारत रत्न से नवाजा था। उन्नीस सौ बासठ में इनको दिया गया था भारत रत्न, भारत का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड, भारत का सबसे बड़ा अवार्ड, भारत का सबसे बड़ा अवार्ड। आगे बात करेंगे, next is the Rajiva Laxman Karandikar. The Rajiva Laxman Karandikar इनको मिलता है, इनको नियुक्त किया जाता है as a national statistical commission का चेयरपर्सन, नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन का चेयरपर्सन बना दिया जाता है किसको? राजीव लक्ष्मण करंदीकर, इनको यहाँ पर नियुक्त किया गया है। देखिए नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन की हम बात करते हैं तो जो भी स्टैटिस्टिक्स का वर्क होता है उसको लेकर ये जो बॉडी है वर्क करती है, कार्य करती है। और ये है मिस्टर राजीव लक्ष्मण करंदीकर, जिनको यहाँ पर नियुक्त किया गया है। राजीव लक्ष्मण करंदीकर जो है ये प्रोफेसर एमेरिटस हैं, that is that CMI and part time chairperson इनको नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन का बनाया गया तीन साल के लिए, तीन साल के लिए की नियुक्ति करी गई है, ठीक है। मिस्टर करंदीकर जो है वो इस रोल को निभाएंगे और इसके साथ साथ सीएमआई में ये प्रोफेसर के तौर पर भी कार्य करेंगे। और बेसिकली काफी टाइम तक ये सीएमआई के डायरेक्टर भी रहे हैं, दस साल तक लगभग सीबीआई सीएमआई के डायरेक्टर भी रहे हैं। और नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन जो है ये एक ऑटोनॉमस बॉडी, ऑटोनॉमस बॉडी का मतलब होता है इंडिपेंडेंट संस्थान, ठीक है, जिसकी शुरुआत 2005 में होती है under the recommendation of the doctor C Rangarajan commission. ये आपको ध्यान में रखना है कि किस कमीशन की रिकमेंडेशन पे यहाँ पर इसको बनाया गया था नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन को, that is C Rangarajan commission. क्योंकि देखिए पेपर में ना बहुत सारे स्टैटिक के जो सवाल होते हैं ना, पेपर में बहुत सारे जो स्टैटिक के सवाल आते हैं ये भी कहीं ना कहीं करंट एसोसिएटेड होता है, ये भी कहीं ना कहीं करंट अफेयर से एसोसिएटेड होते हैं, तो इसलिए आपको इन चीजों को ध्यान में रखना है। क्लियर? बेसिकली जितनी भी हमारे पास स्टैटिस्टिकल एजेंसीज की प्रॉब्लम आती है उन सबको सॉल्व करने के लिए नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन बनाया गया था। एंड जो भी इसके चेयरपर्सन होते हैं, जैसे अभी राजीव साहब की बात करें, इनको एक मिनिस्टर ऑफ स्टेट जो भारत सरकार के होते हैं, जिसको हम डेप्यूटी मिनिस्टर बोल देते हैं, उनके बराबर की उपाधि इनको दी जाती है, उनके बराबर का रैंक इनको मिलता है, यानी कि कौंसिल का रैंक इनको मिलता है। और उसके बाद मैं आपको यह भी बता दूं कि इंडिया में हम ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून को ऑब्जर्व करते हैं national statistics day, national statistics day, क्योंकि ये जन्म दिवस होता है the father of the Indian statistics, that is doctor PC Mahalanobis, doctor PC Mahalanobis. तो इनका जन्म दिवस होता है, इनके जन्म दिवस को हम मनाते हैं, that is Prasanta Chandra, Prasanta Chandra Mahalanobis, Prasanta Chandra Mahalanobis. तो इनका जन्म दिवस होता है जिसको हम भारत में मनाते हैं, that is internet sorry national statistics day, national statistics day. तो स्टैटिस्टिक्स डे आपको ध्यान में रखना है, that is very very important. चलिए आगे बात करेंगे Vijay Hazare trophy. Vijay Hazare trophy, Vijay Hazare trophy, पहला सवाल तो विजय हजारे ट्रॉफी को लेकर यही आता है कि ये किस गेम से एसोसिएटेड है। तो यहां पर हम बात करते हैं क्रिकेट की। देखिए जब भी विजय हजारे ट्रॉफी की बात करें तो यहाँ पर बात कर रहे हैं क्रिकेट की, तो ये आप बात को आपको इतनी सी ध्यान में रखनी है कि हम यहाँ पर क्रिकेट की बात करते हैं, क्रिकेट की बात करते हैं तो विजय हजारे ट्रॉफी क्रिकेट से एसोसिएटेड है। तो इस बार इसमें क्या होता है, इस बार इसमें सौराष्ट्र जो है ये महाराष्ट्र को हरा देता है और जीतता है इस बार का विजय हजारे ट्रॉफी। सौराष्ट्र ने जीता महाराष्ट्र को हराकर। और ये जो खेला गया था that is in Narendra Modi stadium, जो कि अहमदाबाद गुजरात में है। हमारे राष्ट्रपति ने खुद इसका नाम रखा था नरेंद्र मोदी स्टेडियम।
और मोदी जी ने खुद स्टेडियम को अपने आप को डेडिकेट किया था। तो देखिए नरेंद्र मोदी स्टेडियम जो गुजरात के अंदर है, अहमदाबाद में, इसमें यहाँ पर सौराष्ट्र ने महाराष्ट्र को हराकर विजय हजारे ट्रॉफी जो है वो जीत ली है। प्लेयर ऑफ द मैच की बात करें, शेल्डन जैक्सन है, player of the tournament Ruturaj Gaikwad. Most run जो है वो एन जगदीशन ने बनाई है, मोस्ट फोर्स जो है वो एन जगदीशन के हैं, मोस्ट सिक्सेस जो है वो ऋतुराज गायकवाड़ के हैं, वो ऋतुराज गायकवाड़ के हैं। क्लियर? तो सौराष्ट्र ने सौराष्ट्र ने महाराष्ट्र को हराया, it is in the Vijay Hazare trophy, Vijay Hazare trophy. Clear? चलिए, the most expensive cities in the world. देखिए यहाँ पर एक ऑर्गेनाइजेशन है, that is the Economist Intelligence Unit. Economist Intelligence Unit ने यहाँ पर एक लिस्ट रिलीज करी है, एक इंडेक्स रिलीज किया है, that is the most expensive cities in the world. Most expensive city in the world, दुनिया के सबसे महंगे शहरों की एक सूची यहाँ पर आती है, दुनिया के सबसे महंगे शहरों की सूची यहाँ पर आती है। अगर हम लिस्ट की बात करते हैं, इसको हम global cost of living survey भी कहते हैं, जीसीएल, जीसीएलएस, ठीक है, जीसीएलएस इसको बोला जाता है, the global cost of living survey इसको बोला जाता है। और इस बार इस लिस्ट के अंदर न्यूयॉर्क एंड सिंगापुर दोनों टॉप पोजीशन पे रहे हैं। मोस्ट एक्सपेंसिव सिटीज की जो लिस्ट है वो डेली कॉस्ट ऑफ लिविंग पे होता है कि एक इंसान रोजाना कितने पैसे खर्चे करता है यहाँ पर, उसके बिहाफ पे ये लिस्ट निकाला जाता है। और एक सौ बहत्तर दुनिया की जो सिटीज है इसको देखकर लिस्ट जो है निकाली जाती है। तो world cost of living index की अगर मैं बात करता हूं तो इस इंडेक्स के अंदर बेसिकली सबसे ज्यादा इंपैक्ट जो है वो स्ट्रॉन्ग इंपैक्ट यूएस डॉलर का देखा जाता है रैंकिंग के अंदर, और न्यूयॉर्क ने भी इसको टॉप किया एंड ये टाई किया गया है सिंगापुर के साथ। और दुनिया की दस मोस्ट एक्सपेंसिव सिटी जो है, सबसे पहले न्यूयॉर्क है, सेकंड पे सिंगापुर सिटी है, तीसरे पे तेल अवीव है, इसराइल की जो बेसिकली पुरानी कैपिटल है। देखिए तेल अवीव पहले टॉप पे था, तेल अवीव पहले टॉप पे था, अब ये तीसरे नंबर पे आ चुका है। चौथे नंबर पे हांगकांग है, पांचवे पे लॉस एंजलिस है, उसके बाद जुरिच है, जिनीवा है, सैन फ्रांसिस्को है, कोपेनहेगन है। ये आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। और अगर मैं लीस्ट एक्सपेंसिव की बात करता हूँ तो सबसे लीस्ट एक्सपेंसिव है डेमस्कस एंड त्रिपोली। डेमस्कस सबसे यहाँ पर लीस्ट एक्सपेंसिव सिटी है डेमस्कस, ये दुनिया का सबसे सस्ता शहर ईआईयू के आधार पर। और त्रिपोली जो है ये उससे सस्ता, उसके बाद तेहरान, तुनिस, ताशकेंत, कराची, ये सबसे सस्ते शहर हैं दुनिया के, ठीक है। यहाँ पर पैसे की जो वैल्यू है वो बहुत कम है। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे अगली न्यूज की तरफ। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको सब समझ में आ रहा होगा। किसी भी स्टूडेंट को कहीं पे कुछ भी डाउट रहा है तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर अपना डाउट जो है वो पूछ सकते हैं। एंड क्लास को प्लीज शेयर कर दीजिए, अगर आपको क्लास अच्छी लग रही है तो क्लास को शेयर कर दीजिए, ताकि यहाँ पर जो बाकी बच्चे हैं जो अभी क्लास में नहीं है वो भी इसका फायदा उठा सके। उसके बाद next is the 761 adopt TB patients in the Himachal Pradesh. अब देखिए ट्यूबरक्लोसिस, टीबी को लेकर भारत सरकार के टारगेट है टीबी मुक्त भारत बाय 2025, टीबी मुक्त भारत बाय 2025। टीबी हारेगा देश जीतेगा कैंपेन भारत के अंदर चलते आ रहे हैं। टीबी यानी कि ट्यूबरक्लोसिस। 24 मार्च को हम एक दिन भी ऑब्जर्व करते हैं, that is world TB day. अब हुआ क्या है कि 761 अडॉप्ट, देखिए प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत कैंपेन के अंदर एक स्कीम चलती है, that is the Nikshay Mitra.
निक्षय मित्रा योजना, ठीक है, निक्षय मित्रा यहाँ पर बनाया जाता है, निक्षय मित्रा। अब निक्षय मित्रा की बात करें तो निक्षय मित्रा क्या होता है? Nikshay Mitra that is a Nikshay donor, Nikshay donor. तो भारत सरकार का एक इनिशिएटिव है निक्षय मित्रा के अंदर और प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत कैंपेन के अंदर एक इनिशिएटिव है कि इंडस्ट्रीज जो हैं, जो कॉर्पोरेट्स जो हैं, जो प्राइवेट पर्सन जो हैं, ये क्या करें, ये जो टीबी पेशेंट्स हैं इनको अडॉप्ट करें, इनका पालन पोषण करें, क्योंकि टीबी पेशेंट्स को न्यूट्रिशन अच्छे लेवल पे देने होते हैं और अगर इनको अच्छे लेवल पे न्यूट्रिशन देने तो उसके लिए पैसे की रिक्वायरमेंट है। तो इसलिए 761 को जहां पर अडॉप्ट कर लिया गया है हिमाचल प्रदेश के अंदर, काफी सारे निक्षय मित्रास के अंदर, निक्षय मित्रास के द्वारा। तो प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत कैंपेन या अभियान यहाँ पर चल रहा है। तो निक्षय मित्रा ने यहाँ पर तो सात सौ इकसठ लोगों को यहाँ पर निक्षय मित्रा ने अडॉप्ट किया है। That is very very important news, that is in Himachal Pradesh. बहुत ही महत्वपूर्ण खबर यहाँ पे। TB patients as a Nikshay Mitra for providing them nutritional and emotional support. जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि इनको जरूरत होती है फूड की, तो फूड के लिए यहाँ पर न्यूट्रिशन के लिए सरकार जो है वो इतना पैसा नहीं दे सकती है, इसलिए सरकार प्रेरित करती है दूसरे लोगों को, ऑर्गेनाइजेशंस को, इंडिविजुअल्स को कि आप आगे आओ ताकि हम टीबी को मिलजुल कर जड़ से खत्म कर पाए। और भारत जो है वो 2025 तक टीबी मुक्त बनने वाला है, टीबी मुक्त बनने वाला है, ये भारत सरकार का टारगेट है, ये भारत सरकार का टारगेट है। चलिए, मैं उम्मीद करता हूं इतना आपको समझ में आया। किसी को कोई भी डाउट है तो आप यहाँ पर पूछ सकते हैं, किसी को कोई भी डाउट हो तो आप यहाँ पर पूछ सकते हो। क्लियर, यहाँ पर आप पूछ सकते हो। चलिए, अब बारी है कुछ एमसीक्यूज की, अब बारी है रिवीजन की। तो देखते हैं रिवीजन में आप लोग कितना स्कोर कर पाते हो, आप कौन कौन से क्वेश्चन का सही उत्तर कर पाते हो। तो चलिए बढ़ते हैं रिवीजन की तरफ, देख देखते हैं आप लोगों के उत्तर क्या आते हैं। तो सबसे पहला प्रश्न यहाँ पर क्या है, the twelfth edition of the exercise Agni Warrior, a bilateral exercise between the dash and Indian Army. भारतीय सेना और इनमें से किस देश की सेना के बीच में अग्नि वॉरियर नाम की जो एक्सरसाइज है उसको कंडक्ट किया गया, अग्नि वॉरियर को कंडक्ट किया गया। बताइए जल्दी से, अग्नि वॉरियर को कंडक्ट किया गया। देखते हैं कौन मेरा दोस्त इसका उत्तर करेगा। मेरा आंसर कमेंट सेक्शन की तरफ है, आ, मेरा ध्यान कमेंट सेक्शन की तरफ है। Very good very good very good. Aruna, Nek Singh, Suman, Kiran, Sneh, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। तो ये देश है सिंगापुर, ये देश है सिंगापुर जिसके साथ भारत ने अग्नि वॉरियर नाम की एक्सरसाइज को कंडक्ट किया और इसका बारहवां अध्याय जो है वो कंडक्ट किया गया, इसका ट्वेल्थ एडिशन जो है वो कंडक्ट किया गया। Next, the former leader Jiang Zemin, ये अब दुनिया में नहीं रहे, इनकी देहांत हो गया है। और ये इनमें से किस देश के राष्ट्रपति थे, ये इनमें से किस देश के राष्ट्रपति थे, ये इनमें से किस देश के राष्ट्रपति थे? जियांग जेमिन, जियांग जेमिन इनमें से किस देश के राष्ट्रपति थे? आपको उत्तर करना है इस बात का, जल्दी से जल्दी आंसर कीजिए।
Answer the question guys. Very good very good very good, बहुत बढ़िया। चाइना, ये देश है चाइना, ठीक है, और ये पहले चाइनीज राष्ट्रपति थे जो भारत आए थे उन्नीस सौ छियानवे में, उन्नीस सौ छियानवे में, उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर सन 2003 तक जियांग ज़ेमिन चाइना देश के राष्ट्रपति रहे। चलिए अगला सवाल, the international day of person with disabilities हम कब ऑब्जर्व करते हैं? विकलांग व्यक्तियों के लिए एक दिन को हम ऑब्जर्व करते हैं, इस दिन को कब ऑब्जर्व किया जाता है? International day of person with disabilities, ठीक है जी, इसको कब ऑब्जर्व किया जाता है बताइए जल्दी से। डिसेबल पर्सन के लिए एक दिन। Very good very good very good, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। सुमन, अरुणा, किरण, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। नेक सिंह जी, हाँ जी, स्नेह का भी उत्तर आ गया है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। That is third of December, तीन दिसंबर को हम ऑब्जर्व करते हैं international day for person with disabilities. चलिए अगला सवाल, दिव्या कला मेला 2022 का इनमें से किस शहर में ऑब्जर्व किया गया? दिव्या कला मेला, दिव्या कला मेला इनमें से किस शहर के अंदर ऑब्जर्व किया गया? दिव्या कला मेला। हमारे जो सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट के मिनिस्टर हैं वीरेंद्र कुमार जी, उन्होंने खुद यहां पर इसको इनोग्रेट किया था। International day of person with disabilities के चलते हुए दिव्या कला मेला मनाया गया, दिव्या कला मेला। हाँ जी बताइए, उत्तर कीजिए। दिव्या कला मेला, दिव्या कला मेला तो मैंने आपको बताया था इसको कर्तव्य पाथ के ऊपर ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। कर्तव्य पाथ कहाँ पे? दिल्ली में है। तो कर्तव्य पाथ जो है वो दिल्ली में है, तो हमारा उत्तर क्या आ जाएगा? दिल्ली। हमारा आंसर क्या आ जाएगा? नई दिल्ली। तो नई दिल्ली में यहां पर हम इसको ऑब्जर्व किया, that is the Divya Kala Mela, Divya Kala Mela. चलिए आगे बात करते हैं, which country will host the third T twenty world cup cricket tournament for the blind. इनमें से कौन सा देश जो है वो T twenty world cup cricket tournament blind person के लिए जो है उसको ऑर्गेनाइज करने वाला है? पाकिस्तान, इंडिया, यूएई, बांग्लादेश। इनमें से किस देश ने होस्ट करना है? होस्ट करना है, हाँ जी बताइए। ये अभी होने जा रहा है ब्लाइंड पर्सन के लिए क्रिकेट वर्ल्ड कप, तो कौन सा देश इसको होस्ट कर रहा है? That is भारत देश, भारत देश। हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, हमारा भारत देश, हमारा भारत देश। चलिए अगला प्रश्न है, सुंदरलाल बहुगुणा, सुंदरलाल बहुगुणा इनमें से किस मूवमेंट के साथ जुड़े हुए हैं? सुंदरलाल बहुगुणा इनमें से किस मूवमेंट के साथ जुड़े हुए हैं? Quit India movement, non cooperation movement, Chipko आंदोलन या आघा मूवमेंट। सुंदरलाल बहुगुणा इनमें से किस मूवमेंट के साथ जुड़े हुए व्यक्ति हैं? सुंदरलाल बहुगुणा, बताइए। सुंदरलाल बहुगुणा इनमें से किस मूवमेंट के साथ जुड़े हुए हैं? Very good very good, Chipko movement, Chipko movement इसकी शुरुआत उत्तराखंड से हुई थी, ठीक है, उसके बाद ये बढ़ता है यहाँ पर उत्तर प्रदेश की तरफ। हिमालय को प्रिजर्व करने के लिए, हिमालयन ट्रीज को प्रिजर्व करने के लिए इसकी रचना करी गई थी, इसको बनाया गया था, इसको चलाया गया था सुंदरलाल बहुगुणा जी के द्वारा, सुंदरलाल बहुगुणा जी के द्वारा। तो हमारा उत्तर क्या हो जाएगा? Option C, Chipko movement, Chipko movement. अगला प्रश्न, international day for the abolition of slavery ये कब ऑब्जर्व किया जाता है? ये कब ऑब्जर्व किया जाता है? International day for the abolition of slavery, बताइए इसको कब ऑब्जर्व करते हैं?
International day for the abolition of slavery कब होता है ये दिन? हाँ जी बताइए। एक दो दिसंबर को होता है, एक दिसंबर को होता है, तीन दिसंबर को होता है या चार दिसंबर को होता है? वेरी गुड वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो ये होता है दो दिसंबर को, ये होता है दो दिसंबर को स्लेवरी डे। हाँ जी, स्लेवरी डे। देखो दो दिसंबर की हमने जब बात करी थी, मैंने आपको बताया था, एक हमने पढ़ा था कंप्यूटर लिटरेसी डे और एक हमने पढ़ा था पॉल्यूशन प्रिवेंशन डे, ठीक है, आपको ध्यान में होगा ना, pollution prevention day, literacy day और इसके साथ साथ यहाँ पर अबॉलिशन ऑफ स्लेवरी डे, ठीक है, याद आया? चलिए, तो ये था आज का हमारा current affairs and current affairs के कुछ एमसीक्यू। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको सब कुछ क्लियर हो गया होगा। किसी भी स्टूडेंट को किसी भी तरह का कोई भी डाउट रहा तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ लीजिएगा। क्लास अगर आपको अच्छी लगती है तो क्लास को लाइक कीजिए, क्लास पे कमेंट कीजिए और क्लास को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए, ताकि ज्यादा से ज्यादा आपके जो दोस्त मित्र हैं और जो भी आपके सगे संबंधी है, जो भी यहाँ पर एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, वो इसका फायदा उठा पाए। रोजाना की खबरों को हम चिंतित कर, चिंतन करते हैं इसका हम, ठीक है, रोज सुबह सवा दस बजे क्लास का जो टाइम है अब से सवा दस बजे होगा, सवा दस बजे कल को हम मिलेंगे, कल से हमारी मुलाकात होगी। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much, take care दोस्तों। और अगर यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन, बेल आइकन दबाना नहीं भूलना है, बेल आइकन दबाना नहीं भूलना है। Thank you so much. Yes, PDF जो है वो हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेंगे Kashyap ji, and Telegram channel का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अभी कुछ ही देर में पीडीएफ जो है वो वहां शेयर कर दी जाएगी, पीडीएफ जो है वहां शेयर कर दी जाएगी। Thank you so much.